Good morning dear students. आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं अपना टॉपिक जो कि है प्रोटेक्टिव फूड। पिछली क्लास में हमने पढ़ लिया था कि प्रोटेक्टिव फूड में आते हैं हमारे विटामिन्स, और आज हम बात करने वाले हैं दूसरे तरह के प्रोटेक्टिव फूड जो कि हैं हमारे मिनरल्स। मिनरल्स क्या होते हैं? बेसिकली आपने कॉमन सॉल्ट का नाम सुना है, सॉल्ट जो हम यूज़ करते हैं उसमें हमें मिलता है उसका साइंटिफिक या उसका जो केमिकल होता है वो बन वो होता है सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड में सोडियम एक सॉल्ट होता है। तो इसी तरह मिनरल्स जो होते हैं वो भी एक तरह से सॉल्ट ही होते हैं और ये हमें प्लांट से मिल जाते हैं क्योंकि प्लांट्स इनको एब्जॉर्ब कर लेते हैं रूट से। तो बेसिकली एक तरह के सॉल्ट हैं जिसकी बहुत ज़रूरत है हमारे बॉडी को प्रोटेक्शन के लिए। ठीक है, तो minerals are obtained from plant sources mostly. They are essential for proper functioning, normal growth and development of body. Body अच्छे से फंक्शन करे, ग्रो करता रहे, डेवलप होता रहे, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमें मिनरल्स मिलते रहें। और ये भी विटामिन्स की तरह ही बहुत कम क्वांटिटी में चाहिए होते हैं, so required in very small quantities. These are the chemicals that protect body from various diseases just like vitamins. Now हम कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल्स की बात करेंगे और उनके सोर्सेज की और उनके फंक्शन की। फर्स्ट है कैल्शियम। सुना होगा आपने, कैल्शियम की टैबलेट्स भी खिलाई जाती है बच्चों को ताकि उनकी बोन स्ट्रांग हो जाए, वीकनेस ना रहे। तो कैल्शियम के सोर्सेज होते हैं milk, dry fruit, green vegetables. ठीक, फंक्शन क्या है कैल्शियम का? Strengthen bones and teeth, helps blood to clot. ये है फंक्शन कैल्शियम का। अब बात करते हैं आयरन की। आयरन भी मिलता है ग्रीन वेजिटेबल्स से, जैगरी, गुड़ से, banana, apple, meat, egg yolk. और आयरन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि ये हीमोग्लोबिन फॉर्मेशन में हेल्प करता है। हीमोग्लोबिन क्या होता है? हीमोग्लोबिन एक ऐसा कैरियर होता है या चीज़ होती है ब्लड में जिसकी वजह से ऑक्सीजन जाता है सेल्स को। और आपको पता है ऑक्सीजन ना जाए तो ब्रीथ नहीं कर पाएगा इंसान और वो फूड को ब्रेक डाउन नहीं कर पाएगा, एनर्जी नहीं बना पाएगा और बेसिकली लिव ही नहीं कर पाएगा। हीमोग्लोबिन कम हो गया, हीमोग्लोबिन नहीं हुआ तो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि ये हीमोग्लोबिन के फॉर्मेशन में हेल्प करता है आयरन। थर्ड है आयोडीन। आपने सुना होगा आयोडीन नमक, टाटा सॉल्ट जो आता है वो बहुत ज़रूरी है। क्यों, अभी बताऊंगी। पहले इसके सोर्सेज हैं आयोडाइज्ड सॉल्ट और सी फूड। ठीक है, इसका फंक्शन होता है thyroid gland function. Thyroid gland वो ग्लैंड है जो हमारे गले के पास में होता है, हमारे थ्रोट में। तो क्या होता है, उसकी वजह से जो भी उसमें से निकलता है ना, जो भी थायराइड ग्लैंड प्रोड्यूस करता है केमिकल्स, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारी बॉडी के डेवलपमेंट और ग्रोथ के लिए। और वो जो केमिकल्स बनाता है थायराइड ग्लैंड, वो बनता है आयोडीन की ही हेल्प से। आयोडीन ना हो तो वो केमिकल्स ही ना बने और हमारी बॉडी ग्रो ही ना करे, इसलिए आयोडीन बहुत ज़रूरी है।
फोर्थ है पोटेशियम। पोटेशियम हमें मिलता है ऑरेंज, बनाना, पीनट्स और बीन्स से। पोटेशियम का बहुत अच्छा बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है नर्व फ़ंक्शन में और मसल कॉन्ट्रैक्शन में। नर्व फ़ंक्शन मतलब कि जो हमारे, जो भी हम काम करते हैं अपनी बॉडी से, जो भी हम दिमाग से सोचते हैं कि अभी मुझे चलना है या अभी मुझे एक्सरसाइज करना है, तो इन सब चीज़ों का काम होता है, या मतलब आपने सोचा और जब वो किया तो उन चीज़ों को जोड़ने का काम करता है नर्व सिस्टम, नर्वस सिस्टम। तो ये नर्व फ़ंक्शन में हेल्प करते हैं। नर्वस सिस्टम नर्व से मिलके बनता है। और मसल कॉन्ट्रैक्शन मतलब अगर मसल को मसल हमारा, हम कोई चीज़ उठा रहे हैं तो हमारे मसल्स जैसे बेंड हो रहे हैं, उस चीज़ में ये हेल्प करता है पोटेशियम मसल्स को मोड़ने में। ठीक है, फिफ्थ है सोडियम। सोडियम हमारा मिलता है टेबल सॉल्ट से और डेयरी प्रोडक्ट से। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है इसका वाटर रेगुलेशन इन बॉडी में, कि पानी जितना चाहिए बॉडी में वो हमेशा मेंटेन रहे, इसके लिए सोडियम के लेवल को अच्छे से मेंटेन करना चाहिए बॉडी में।